अपने विडियो को पॉस्ट कर सकते हैं इसकी इंपॉर्टेंट्स यह है कि जब भी आप रिकॉर्डिंग करते हो रागर आपको बीच में इंट्रप्शन हो रहा है तो आप meanwhile recording अपने वीडियो को रोख सकते हैं इसको करने के लिए आपको basic setting की requirements होगी जो मैं आपको आगे बताने वाला हो तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा OBS में यह initially setting इसलिए नहीं होती क्योंकि OBS एक live streaming software है इसको streaming के लिए यूज किया जाता है वर हम लोग इसे recording के लिए भी यूज करते हैं तो OBS ने इस बात का भी ध्यान रखाये और हमें यह feature प्रोवाइड किया है OBS ओपन करने के बाद में आप फाइल section पर जायेगा File section में आपको setting पर जाकर click करना होगा यहाँ पर New window ओपन हो जाएगी आपको output पर click करना होगा यहाँ पर आप 2 section देख रहे हैं पहला स्ट्रीमिंग एं नदूसरा है recording recording section में recording quality पर आप क्लिक करिएगा recording quality पर क्लिक करने के बाद ने आपको यह सारे options यह four options शो हो रहे होंगे अभी presently same as a stream है तो आप इसको high quality medium file size या फिर और अच्छी quality के लिए अगर आप यह last वाला option select करेंगे तो file size बहुत बड़ी हो जाएगी तो आप इसे बिल्कुछ select मत करि रहते हैं यह सारी different different जो settings है इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है इसको as it is रखिएगा उसके बाद आप अप्लाय पर क्लिक करिए और ok करकर इससे भाहर आ जाएए जैसे आपने इस सारी setting करी आप आपको यहाँ पर एक extra icon show हो रहा होगा यह equals to type का option show हो रहा है यही option है इसक इसमें मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से आप shortcut कि assign कर सकते हैं अगर यह वीडियो आपको पसंद आया और आपके लिए useful है तो आप इस वीडियो को like जरूर करिएगा और मेरे चैनल को subscribe करिना मत भूलिएगा क्योंकि मैं OBS से related और education से related digital marketing से related continuously videos upload करने वाला हूँ अपन अजया है